हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं प्रियंका आर्या आप सबका आपके अपने YouTube channel let's start study में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। अगर टीचर बनना आपका सपना है तो इस वीडियो को स्किप मत करना, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट रहेगा, क्योंकि इसमें हम CDP की मास्टर क्लास पूरी CDP का अच्छे से पढ़ा रहे हैं, पूरा बेसिक लेवल से लेकर हाई लेवल तक। आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, अगर आपके एग्जाम में CDP से क्वेश्चन आते हैं तो वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। चाहे आप ctet की प्रिपरेशन करो, किसी भी स्टेट के टेट एग्जाम की, kvs की या किसी supertest की, किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, अगर आपके एग्जाम में CDP से क्वेश्चन आते हैं तो वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। और अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले की क्लास में आपने पढ़ा था मनोविज्ञान का विकास क्रम। मनोविज्ञान क्या है, मनोविज्ञान की शाखाएं कितनी है, मनोविज्ञान का विकास कैसे हुआ, वर्तमान में हम मनोविज्ञान को क्या मानते हैं, मनोविज्ञान के जनक कौन है, आधुनिक मनोविज्ञान के जनक कौन है, मनोविज्ञान की पहली प्रयोगशाला की स्थापना किसने की, कहाँ पे की गई, दूसरी प्रयोगशाला कहाँ पे स्थापित की गई, ये सारी चीजें हमने इसके प्रीवियस क्लास में डिस्कस की थी। अगर आपने अभी तक प्रीवियस क्लास को नहीं देखा तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, वहां से जाकर इस वीडियो को देख लीजिएगा। आज हम आपके पढ़ेंगे मनोविज्ञान के संप्रदाय। मनोविज्ञान में कौन-कौन से संप्रदाय है, किसने किस संप्रदाय की स्थापना की, इस संप्रदाय में क्या बोला गया, इन सारे पॉइंट को आज हम स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे मनोविज्ञान का पहला संप्रदाय था संरचनावाद संप्रदाय। संरचनावाद संप्रदाय मनोविज्ञान में स्थापित होने वाला प्रथम संप्रदाय था। तो इसमें क्या बोला गया, इस पॉइंट को डिस्कस करते हैं। हर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट को नोट्स बना लीजिएगा, क्योंकि जो आप मेहनत कर रहे हैं इसी मेहनत से आप अपनी कलम से किस्मत लिखेंगे। आपको मौका मिला है कि अपनी किस्मत को अपने कलम से लिख लीजिए। खुद ही को कर बुलंद इतना, खुदा भी पूछे बंदे तेरी हस्ती का राज क्या है। बहुत मेहनत करनी और हर हाल में अपने माँ बाप का सपना पूरा करके दिखाना है। मनोविज्ञान में स्थापित होने वाला आपका प्रथम संप्रदाय था संरचनावाद संप्रदाय। संरचनावाद संप्रदाय की स्थापना की थी विलियम वुंट ने। विलियम वुंट ने सर्वप्रथम एक संप्रदाय की स्थापना की, उस संप्रदाय को बोला गया संरचनावाद। इस संप्रदाय को संरचनावाद, निर्माणवाद और निर्मितवाद के नाम से भी जाना जाता है। मनोविज्ञान में स्थापित होने वाला प्रथम संप्रदाय था।
विलियम वुंट, आपने इससे पहले वाली क्लास में जब पढ़ा था तो मैंने बोला था विलियम वुंट ने क्या बोला था, मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान। सबसे पहले आपने क्या पढ़ा था, मनोविज्ञान आत्मा का विज्ञान है। उसके पश्चात मनोविज्ञान मन या मस्तिष्क का विज्ञान है। उसके पश्चात बोला था मनोविज्ञान चेतना का विज्ञान है। और वर्तमान में हम क्या मानते हैं, मनोविज्ञान व्यवहार का विज्ञान है। तो विलियम वुंट ने बोला था ना मनोविज्ञान क्या होती है, चेतना का विज्ञान होती है। अब चेतना क्या होती है, आपके मन में एक क्वेश्चन आएगा कि चेतना होती क्या है। अगर आपने प्रीवियस क्लास देखी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, क्योंकि मैं उसमें मैंने बताया था चेतना होती क्या है। आप अक्सर सोचते हैं ना कि अरे उसने काम मन से नहीं किया, चेतना से नहीं किया, नहीं तो काम अच्छा होता। तो होती क्या है चेतना? चेतना का मतलब क्या होता है, चलिए समझते हैं। किसी विषय वस्तु को देखने पर हमारे मन में जो अवधारणा या संप्रत्यय का जन्म होता है वही क्या होती है हमारी चेतना। आपने किसी भी विषय वस्तु को देखा, उसको देखने के बाद हमारे मन में कुछ ना कुछ तो अवधारणा, कोई ना कोई संप्रत्यय का तो जन्म होता है ना, वही हमारा क्या होता है, चेतना होता है। जैसे अभी आपके सामने एक ऐसा फल लेके आए, जैसे हम लेके आए एप्पल, तो एप्पल आपको पता है ना कि ये एप्पल है, तो आपके मन में तुरंत बना ना कि एप्पल है, सेब है, कुछ बना। अब एक ऐसी चीज ले आए जिसके बारे में आप जानते ही नहीं है, फिर भी आप उससे कुछ ना कुछ रिलेट करेंगे। जैसे बहुत छोटा बच्चा होता है तो उसको क्या दे दो आप, जैसे रेक्टेंगल होता है, ठीक है, आपने बच्चे को, छोटे बच्चे को क्या दिया, रेक्टेंगल दे दिया, रेक्टेंगल की जैसे संरचना का कुछ वो दिया। अब बच्चा नहीं जानता है कि ये रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल नहीं जानता है, लेकिन फिर भी वो कुछ ना कुछ सोचेगा। अब बच्चे से पूछेंगे बेटा ये क्या है, तो हो सकता है बोलेगा ये तो मेरे इरेजर जैसा है, है ना, क्योंकि उसके मन में किसी न किसी अवधारणा, किसी न किसी संप्रत्यय का जन्म हुआ। यही क्या होता है आपका चेतना। जैसे आपने बच्चे को दे दिए ये सर्कल, अब बच्चा नहीं जानता कि इस संरचना को, ज्यामितीय आकृति को हम कहते हैं गोला, लेकिन आप बच्चे से पूछेंगे बेटा ये क्या है, तो बच्चा तुरंत बताएगा कि ये तो मेरे फुटबॉल की गेंद की तरीके है, ये तो मेरे बॉल की तरीके है, क्योंकि उस विषय वस्तु को देखने पर उसके मन में जो अवधारणा, वो संप्रत्यय का जन्म हुआ, वही क्या होता है चेतना। तब आपको समझ में आया चेतना होता क्या है। और विलियम वुंट ने क्या बोला था, मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान बोला था। मनोविज्ञान में स्थापित होने वाला प्रथम संप्रदाय कौन सा था, संरचनावाद संप्रदाय। संरचनावाद संप्रदाय की स्थापना किसने की थी, जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। जो चीज मैं आपसे बोल रही हूँ ना कमेंट कीजिए, आप उसी टाइम पे वीडियो को वॉच कीजिए, तुरंत कमेंट कीजिए, क्योंकि इससे क्या होगा आपको सारी चीजें याद होती चली जाएंगी। क्योंकि मैं बार-बार पीछे वाली चीजें आपको रिवाइज कराती हूँ ताकि हर एक पॉइंट आपके लिए याद हो जाए।
क्योंकि हर एक पॉइंट आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो संरचनावाद संप्रदाय की स्थापना की थी आपके विलियम वुंट ने, आप ये इमेज देख सकते हैं। और संरचनावाद संप्रदाय मनोविज्ञान में स्थापित होने वाला प्रथम संप्रदाय। विलियम वुंट ने मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान कहा था। मनोविज्ञान आत्मा का विज्ञान, ये बात बोली थी आपके अरस्तु ने। अरस्तु को मनोविज्ञान का जनक कहा जाता है। क्लियर? इतने पॉइंट आपको समझ में आए? चलिए आगे डिस्कस करते हैं। अब विलियम वुंट ने क्या बोला कि जब संरचनावाद संप्रदाय की स्थापना की तो विलियम वुंट ने कहा कि देखो मन की क्या होती है, एक निश्चित संरचना होती है। अब ये संरचना को अगर हमें जानना है, मन की संरचना, मन कोई वस्तु तो है नहीं, मन तो आपका कैसा संप्रत्यय, अमूर्त संप्रत्यय। अब अमूर्त संप्रत्यय पे तो हम प्रयोग कर नहीं सकते। तो आपके इन्होंने बोला कि अगर हमें मन की निश्चित संरचना होती है, अगर आपको इस संरचना को जानना है तो इस संरचना को जानने के लिए हमें क्या करना होगा, संवेदना पर अध्ययन करना होगा। किस पर अध्ययन करना होगा? संवेदना पर। ये पॉइंट आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लीजिए, इसीलिए मैंने इसको हाईलाइट कर दिया है। विलियम वुंट के अनुसार मन की एक निश्चित संरचना होती है और इस संरचना को जानने के लिए हमें संवेदना पर अध्ययन करना होगा। तो चेतना क्या होती है आप समझ चुके थे। अब हम पढ़ते हैं संवेदना क्या होती है। अगर आप सरल शब्दों में समझने की कोशिश करें तो संवेदना का तात्पर्य होता है इंद्रियों द्वारा प्राप्त ज्ञान। हमारे सेंस ऑर्गन होते हैं ना, इन्हीं इंद्रियों द्वारा जो हम ज्ञान प्राप्त करते हैं वही ज्ञान हमारा क्या होता है, संरचना होती है। संवेदना, इंद्रियों द्वारा जो प्राप्त ज्ञान होता है वो हमारा ज्ञान क्या होता है, संवेदना होता है। क्लियर हो गया? अब इसी संवेदना के माध्यम से क्या होता है, हमारी चेतना का भी निर्माण होता है। दोनों पॉइंट आप समझिए। पहला क्या बोला इन्होंने, कहा कि अगर हमें मन की संरचना जाननी है तो हमें क्या करना होगा, उसकी संवेदना पर अध्ययन करना होगा। और संवेदना क्या होती है, इंद्रियों के द्वारा प्राप्त ज्ञान ही संवेदना होती है। जैसे हम कोई चीज गर्म छू लेते हैं ना, जब बच्चा बहुत छोटा होता है तो कहता है ये गर्म है, तो उसकी क्या होता है, इंद्रियों से उसने ज्ञान प्राप्त किया। ज्ञान कैसा प्राप्त किया, संवेदना। जो भी ज्ञान हम इंद्रियों से प्राप्त करते हैं वो हमारा ज्ञान कैसा होता है, संवेदना। इसी संवेदना के माध्यम से क्या होता है, हमारी चेतना का निर्माण होता है। अगली बार आप बच्चा किसी भी गर्म चीज को, आग को देखेगा तो उसके माइंड में तुरंत एक संप्रत्यय बनेगा, नहीं इसको छूने से क्या होता है, हम जल जाते हैं। क्योंकि बच्चा सब छोटा हुआ, उसने आग को छुआ, उसे नहीं पता था गर्म, वो जल गया। अब अगली बार जैसे ही बच्चा आग को देखेगा तुरंत उसके मन में क्या होगा, संप्रत्यय का निर्माण हो चुका, आग को छुएंगे तो हम क्या होंगे, जल जाएंगे। यही बात आपकी बोली विलियम वुंट ने। अब विलियम वुंट ने कहा कि हमें क्या करना है, मन की संरचना को जानना है तो हमें संवेदना पर अध्ययन करना होगा। लेकिन उसके पश्चात क्या हुआ, उसके पश्चात आपके अमेरिका के विलियम जेम्स आए। इन्होंने कहा कि भाई हमें क्या करना होगा, चेतना पे तो अध्ययन करना है, लेकिन चेतना के कार्यों पर अध्ययन करना है, सिर्फ संवेदना पर नहीं अध्ययन करना, उस संवेदना के पीछे में उसके कार्य पर अध्ययन करना है। इसीलिए विलियम जेम्स ने क्या किया, इस संप्रदाय की आलोचना की। उन्होंने एक नया संप्रदाय लाया। वो कौन सा संप्रदाय था? प्रकारवाद। तो किस संप्रदाय ने संरचनावाद संप्रदाय की आलोचना की थी? तो प्रकारवाद संप्रदाय ने। प्रकारवाद संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? विलियम जेम्स ने। मनोविज्ञान में स्थापित होने वाला प्रथम संप्रदाय कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। संरचनावाद संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? संरचनावाद संप्रदाय किसके अध्ययन पर बल देता है? विलियम वुंट ने मनोविज्ञान को क्या बोला था? इन सारी चीजों के आंसर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। ओके, अब हम पढ़ते हैं प्रकारवाद संप्रदाय। प्रकारवाद संप्रदाय की स्थापना की थी विलियम जेम्स ने। जॉन डीवी, ये जॉन डीवी वही है जो शिक्षण की त्रिध्रुवीय प्रक्रिया बताएंगे। कैटल, आरबी कैटल, वुडवर्थ, इन सब ने प्रकारवाद का समर्थन किया था। अब प्रकारवाद में बोला गया कि हमें चेतना के कार्यों व प्रभावों को समझने पर बल देना है। जैसे आपका संरचनावाद था, संरचनावाद की स्थापना किसने की थी? विलियम वुंट ने। संरचनावाद में विलियम वुंट ने क्या बोला था? हमें चेतना के अध्ययन पर बल देना है। विलियम वुंट किस पर अध्ययन देते थे? चेतना के अध्ययन पर, संवेदना के अध्ययन पर बल देते थे। जबकि प्रकारवाद, प्रकारवाद कहता है कि हमें चेतना के कार्यों पर अध्ययन पर बल देना है, कि चेतना पे नहीं हमें अध्ययन करना, चेतना के कार्य क्या हो रहा है, चेतना से किस प्रकार के व्यक्ति कार्य कर रहा है, इस प्रकार के अध्ययन पर बल देना है। तो ये दोनों कौन से संप्रदाय हो गए? संरचनावाद संप्रदाय और प्रकारवाद संप्रदाय। क्लियर? अब जैसे आपका संवेदना क्या होती है? संवेदना हमारी इंद्रियों से प्राप्त ज्ञान होता है। तो आपका प्रकारवाद संप्रदाय में बोला गया कि अगर भाई प्रकार का तात्पर्य क्या होता है, हमें उसके प्रभावों को समझना होगा। किसी व्यक्ति के मन मस्तिष्क में विचार कैसे चल रहा है, यह जानने के लिए हम उसके कार्यों का अवलोकन करते हैं कि किस तरीके से कार्य कर रहा है, इसकी थॉट प्रोसेस कैसी है। तो इसी प्रकार व्यक्ति की चेतना के हमें कार्य, उसके प्रभाव को समझना है। ये बात बोली आपके प्रकारवाद ने। क्लियर हो गया? इतने पॉइंट आपको समझ में आ रहे हैं? कोई भी चीज समझ में नहीं आए तो आप तुरंत कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा एक पॉइंट और याद कर लीजिए, विलियम जेम्स को मनोविज्ञान को व्यवहार के विज्ञान के रूप में समर्थन किया था। किसने? विलियम जेम्स ने। जबकि आपके विलियम वुंट ने क्या किया था? प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक बोला जाता है कि उसको विलियम वुंट को। विलियम वुंट ने कहा कि हम मनोविज्ञान में भी क्या कर सकते हैं, प्रयोग कर सकते हैं। प्रयोगशाला की स्थापना करवाई थी, इसीलिए प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक कहते हैं विलियम वुंट को। दोनों पॉइंट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इतने पॉइंट आपको समझ में आए तो इससे आप समझ सकते हो कि संरचनावाद संप्रदाय क्या करता था, आपके संवेदना पर बल देता था, जबकि प्रकारवाद संप्रदाय प्रत्यक्षीकरण पर बल देता था।
अब प्रत्यक्षीकरण क्या होता है कि संवेदना से आपने अपने ज्ञान प्राप्त कर लिया, अपने मन मस्तिष्क में एक अवधारणा संप्रत्यय का निर्माण कर लिया, वो आपका क्या हो गया, संवेदना हो गया। दोनों पॉइंट समझिए। कुछ भी आपको समझ में नहीं आया तो तुरंत कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, लेकिन ये पॉइंट समझ लीजिए, आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपको नहीं समझ में आया दो बार कमेंट कीजिए, मैं आपको एग्जाम्पल के माध्यम से समझाऊंगी, लेकिन हर पॉइंट आपको समझना है। जैसे आप समझिए, संरचनावाद संप्रदाय आपके संवेदना पर बल देता था, जबकि प्रकारवाद संप्रदाय आपके प्रत्यक्षीकरण पर बल देता था। इतना पॉइंट आपको समझ में आया। अब चलिए इसके आगे हम देखते हैं संवेदना क्या होती है। जैसे बच्चे ने देखा इस सर्कल को, सर्कल को देखते ही बच्चे ने कहा ये तो क्या है, मेरे बॉल जैसा। तो एक उसने संवेदना बना ली, एक संप्रत्यय बना लिया कि ये मेरे बॉल जैसा दिखता है, मेरे फुटबॉल जैसा दिखता है। लेकिन क्या वास्तव में ये बॉल है, क्या वास्तव में ये फुटबॉल है? नहीं, ये ना ही बॉल है ना ही फुटबॉल है, क्योंकि ये तो क्या है, ये तो एक सर्कल है, एक ज्यामितीय आकृति है। तो अब आप क्या कराएंगे, बच्चे का प्रत्यक्षीकरण कराएंगे। प्रत्यक्षीकरण में क्या होता है, उसे पहचानना बताएंगे। प्रत्यक्षीकरण के अंतर्गत तीन चीजें आती हैं। सबसे पहले तो आप बच्चे को क्या करेंगे, उस चीज की व्याख्या करेंगे कि बेटा बेशक ये बॉल जैसा दिखता है, लेकिन ये है क्या, ये आपका है एक ज्यामितीय आकृति, जिसे कहते हैं गोला। उसके बाद बच्चे को बताएंगे उसका नाम कि बेटा ये क्या है आपका सर्कल। उसके बाद बच्चे को बताएंगे इसकी पहचान कि बेटा इसकी पहचान क्या होती है। जब आप ये तीनों चीज़ों की बता रहे हैं तब आप बच्चे को क्या करवा रहे हैं, प्रत्यक्षीकरण। इसलिए संरचनावाद संप्रदाय क्या करता था, संवेदना पर बल देता था, जबकि प्रकारवाद संप्रदाय आपके प्रत्यक्षीकरण पर बल देता था। क्लियर हो गया? इतने पॉइंट आपको समझ में आए? अब इसके पश्चात क्या हुआ, अब दोनों के मत में द्वंद्व होने लगा कि भाई किस चीज को माने। संरचनावाद कहता था कि हमें सिर्फ संवेदना पर अध्ययन करना है, जबकि आपके प्रकारवाद ने बोला मैं संवेदना के प्रभावों पर अध्ययन करना है कि संवेदना के क्या प्रभाव पड़ रहे हैं, चेतना का क्या प्रभाव पड़ रहा है, इस पर अध्ययन करना है। तो दोनों संप्रदाय के मत में क्या हो गया, द्वंद्व उत्पन्न हो गया। अब जब द्वंद्व उत्पन्न हो गया तो एक नए संप्रदाय की स्थापना हुई। वो नया संप्रदाय कौन सा था, व्यवहारवाद संप्रदाय। अब व्यवहारवाद संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? व्यवहारवाद संप्रदाय की स्थापना की थी आपके वाटसन ने। वाटसन ने कब की थी? 1913 में व्यवहारवाद संप्रदाय की स्थापना की थी। अब जैसे आगे आप धीरे धीरे थ्योरी पढ़ेंगे, किसी मनोवैज्ञानिक के बारे में पढ़ेंगे, तो आप ऐसे पढ़ते हैं ना, ये संरचनावादी थे, ये प्रकारवादी थे, जैसे जे बी वाटसन व्यवहारवादी थे। इसके बाद जैसे आप पढ़ेंगे गेस्टाल्टवाद, कोहलर आपके कैसे थे, गेस्टाल्टवादी थे। अब्राहम मैस्लो कैसे थे, आशावादी थे, मानवतावादी थे। फ्रायड कैसे थे? मनोविश्लेषणवादी थे। तो ये सब क्या संप्रदाय हैं, इन संप्रदायों से जुड़े आपके अलग अलग मनोवैज्ञानिक। तो जैसे आपको कई बार क्या होता है एग्जाम में आंसर नहीं आ रहा हो, लेकिन फिर भी आपको पता होता है कौन से व्यक्ति किस संप्रदाय से जुड़ा है, तो आपको समझ में आता है ना कि जैसे अभी क्या आपने पढ़ा विलियम जेम्स, ये जुड़े थे आपके प्रकारवाद संप्रदाय से। तो विलियम जेम्स ने सर्वाधिक बल दिया आपके संवेदना और प्रत्यक्षीकरण पर, जबकि आपके विलियम उसने किसने, विलियम वुंट ने सर्वाधिक बल दिया था चेतना पे। तो ये पॉइंट से कई बार आप आपके आंसर को टिक कर पाते हैं, इसलिए इस टॉपिक को बहुत अच्छे से समझ लीजिएगा। क्लियर? आपको दोनों संप्रदाय क्लियर हो गए, प्रकारवाद संप्रदाय और संरचनावाद संप्रदाय। इन दोनों के मध्य जब द्वंद्व उत्पन्न हो गया तो एक नया संप्रदाय उत्पन्न हुआ, जिस संप्रदाय को कहते हैं व्यवहारवाद संप्रदाय। व्यवहारवाद संप्रदाय की स्थापना की थी जेबी वॉटसन ने। जो जेबी वॉटसन ने किस संप्रदाय की स्थापना की, जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। इसके पश्चात आपकी स्किनर, पावलोव, हल, मैकडूगल, इन सबने व्यवहारवाद का समर्थन किया था। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा, कई बार एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछ लेता है, इनमें से किसने व्यवहारवादी नहीं है या इनमें से किसने व्यवहारवाद का समर्थन नहीं किया। तो आपकी स्किनर, पावलोव, हल, मैकडूगल, ये सब क्या व्यवहारवादी हैं। व्यवहारवाद के प्रतिपादक कौन है? जेबी वॉटसन। आपको पता है कि वॉटसन ने ही एक लाइन बोली थी, आप मुझे एक शिशु दे दीजिए, आप जैसा चाहेंगे मैं वैसा बना दूंगा, आप कहेंगे तो मैं उसे चोर बना दूंगा, आप कहेंगे तो मैं उसे डॉक्टर बना दूंगा, आप कहेंगे तो मैं इंजीनियर। मतलब व्यवहारवादी मानते हैं कि बच्चे को जैसा माहौल मिलता है, जैसा वातावरण मिलता है, बच्चे उसी के अनुसार काम करता है। ये कौन मानते हैं? आपके व्यवहारवादी मानते हैं। क्लियर हो गया? चलिए आगे पढ़ते हैं। और वाटसन ने मनोविज्ञान को क्या बोला था? व्यवहार का विज्ञान बोला था। किसने? जेबी वॉटसन ने। जैसे हम वर्तमान में मनोविज्ञान को क्या मानते हैं? व्यवहार का विज्ञान मानते हैं। यहाँ पे एक पॉइंट और समझ लीजिएगा, एक बार एग्जाम में, reet के एग्जाम में क्वेश्चन आया था कि व्यवहार का विज्ञान कहते हैं किसको? मनोविज्ञान में हम क्या बोलते हैं? व्यवहार का विज्ञान कहते हैं। लेकिन हम किसके व्यवहार का अध्ययन करते हैं? मानव, पशु पक्षी, मानव का अध्ययन, मानव के व्यवहार का अध्ययन करते हैं, पशु के व्यवहार का अध्ययन करते हैं, पक्षी के व्यवहार का अध्ययन करते हैं, या तीनों के? तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि मनोविज्ञान में हम किसके व्यवहार का अध्ययन करते हैं? मानव के व्यवहार का, पशु के व्यवहार का, पक्षी के, या फिर तीनों के व्यवहार का अध्ययन। तो मनोविज्ञान में इन तीनों के व्यवहार का अध्ययन करते हैं, क्योंकि मनोविज्ञान किसी ऐसा नहीं कह रहा है कि हमें सिर्फ मानव के व्यवहार, जो भी व्यक्ति व्यवहार करता है तो मानव क्या करता है? व्यवहार करता है, तो मानव के व्यवहार का अध्ययन कर रहा है। पशु, पशु क्या करता है? व्यवहार करता है, तो पशु के व्यवहार का भी अध्ययन करते हैं। पक्षी, पक्षी के भी व्यवहार का अध्ययन करते हैं।
जैसे मानो बहुत सारे प्रयोग क्या हुए बच्चों के ऊपर हुए, जैसे जीन प्याज, जीन प्याजे ने खुद अपने बच्चे के ऊपर प्रयोग किया था। कोहलबर्ग, कोहलबर्ग ने खुद दिया था हिंज डिलमा। ऐसे बहुत सारे प्रयोग क्या हुए मानव के ऊपर हुए। और बहुत सारे प्रयोग क्या हुए आपके पशु के ऊपर भी हुए, जैसे पावलोव ने क्या किया था कुत्ता पर प्रयोग किया था, किया था नहीं, सुल्तान नामक बंदर पर प्रयोग किया गया। ऐसे बहुत सारे प्रयोग क्या हुए, थॉर्नडाइक ने अपनी बिल्ली पर प्रयोग किया। तो पशुओं पर भी बहुत सारे प्रयोग हुए। इसके अलावा आपके स्किनर, स्किनर ने क्या किया था कबूतर पर प्रयोग किया था। तो इस पॉइंट को याद रखिएगा। मनोविज्ञान व्यवहार का विज्ञान है, इसमें हम पशु, पक्षी और मानव सबके व्यवहार का अध्ययन करते हैं। जो भी व्यक्ति अपना व्यवहार दर्शाता है उसके व्यवहार का अध्ययन करते हैं मनोविज्ञान में। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपके reet के एग्जाम में एक बार पूछा भी गया है, तो इसलिए इन सब चीजों को याद रखिएगा। चलिए आगे, अब आप ये तो समझ गए कि मनोविज्ञान में व्यवहार का विज्ञान किसने बोला था आपके जेवी वॉटसन ने। वॉटसन ने कहा कि जो व्यवहार की उत्पत्ति होती है हमारे उद्दीपक और अनुक्रिया से होती है। उन्होंने कहा जो भी व्यवहार होता है उसकी उत्पत्ति कैसे होती है, उद्दीपक और अनुक्रिया से। तो यहाँ पे आप दो पॉइंट समझ लीजिए, उद्दीपक क्या होता है और अनुक्रिया क्या होती है। उद्दीपक, उद्दीपक आपको वह वातावरणीय घटक होता है जो प्राणी क्रिया के द्वारा प्राप्त करना चाहता है। उद्दीपक को आप लक्ष्य भी कह सकते हैं, जिसे आप प्राप्त करना है वो आपका क्या हो गया उद्दीपक हो जाए। अनुक्रिया क्या होती है, आप अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए जो भी क्रिया कर रहे हैं वही आपकी क्रिया क्या होती है अनुक्रिया। जैसे आज आप क्या कर रहे हैं, आज आपको लेनी है जॉब, supertest में जॉब करनी है, kvs में जॉब करनी है, जॉब आपकी क्या हो गई उद्दीपक हो गया। अब इसके लिए क्रिया क्या कर रहे हैं, इसके लिए आप let's start study चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, इसमें डेली डेली क्लासेस ले रहे हैं, नोट्स बना रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें आप क्या कर रहे हैं क्रिया कर रहे हैं इसके माध्यम से। तो ये क्या हो गई अनुक्रिया। आप रोज पढ़ रहे हैं, किताबें पढ़ रहे हैं, नोट्स बना रहे हैं, क्लासेस ले रहे हैं, तो ये आप क्या हो गई अनुक्रिया। लेकिन आपका उद्दीपक क्या है जॉब लेना। आप क्या करना चाहते हैं जॉब, टीचर बनना चाहते हैं, तो ये आपका क्या है उद्दीपक। क्लियर? आपको हर चीज में क्या कर रही हूँ एग्जाम्पल के थ्रू समझा रही हूँ, हर एक पॉइंट आपको अच्छे से समझ में आए। फिर भी अगर कोई भी पॉइंट समझ में नहीं आए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। ओके, समझ में आया उद्दीपक क्या होता है? उद्दीपक वह वातावरणीय घटक है जिसे प्राणी क्रिया के द्वारा प्राप्त करना चाहता है। जैसे आपको लगी है भूख, तो भूख क्या आपके लिए उद्दीपक है, क्योंकि इसको आप क्रिया के माध्यम से खाना चाहते हैं, खाना प्राप्त करके अपनी भूख मिटाना चाहते हैं, तो यहाँ पे भूख आपकी क्या हो गई उद्दीपक। अब खाना प्राप्त करने के लिए जो भी आप क्रिया करेंगे वो क्रिया आपकी क्या होगी अनुक्रिया। क्लियर हो गया? इतने पॉइंट आपको समझ में आए? ओके, अब चलिए अगला संप्रदाय कौन सा होता है संज्ञानवाद। संज्ञानवाद संप्रदाय को समग्रवाद भी कहते हैं, समग्रवाद या गेस्टाल्टवाद संप्रदाय भी कहते हैं। इस संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? मैक्स वर्थिमर ने। मैक्स वर्थिमर ने गेस्टाल्टवाद संप्रदाय की स्थापना की थी। इसे हम समग्रवाद के, संज्ञानवाद के नाम से भी जाना जाता है। इस संप्रदाय में क्या बोला गया? चेतना व व्यवहार दोनों के सम्मिलित रूप से अध्ययन पर बल दिया गया। अभी तक क्या हुआ? सबसे पहला संप्रदाय आपका कौन सा आया था? जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। सबसे पहले आपका कौन सा संप्रदाय आया? संरचनावाद संप्रदाय। संरचनावाद संप्रदाय बोला कि हमें संवेदना पर बल देना है। संरचनावाद संप्रदाय के प्रत्युत्तर में आया आपका प्रकारवाद संप्रदाय। प्रकारवाद संप्रदाय ने क्या बोला कि संरचना से ज्यादा हमें संवेदना और प्रत्यक्षीकरण पर बल देना है। अब इसके बाद क्या हुआ? व्यवहारवाद आया। व्यवहार ने कहा कि हमें किसी भी व्यक्ति के व्यवहार का अध्ययन करना है। और व्यवहार होता कैसे है? उद्दीपक और अनुक्रिया से होता है। जब तक उद्दीपक नहीं होगा तब तक अनुक्रिया नहीं करेगा। जैसे थॉर्नडाइक के भूखी, थॉर्नडाइक ने किसके ऊपर प्रयोग किया था? भूखी बिल्ली के ऊपर। अब क्या बताइए, अगर बिल्ली का पेट भरा हुआ होता तो क्या बिल्ली भोजन पाने के लिए कोशिश करती? शायद नहीं करती। आज आपके पास जॉब होती, आपका इकोनॉमिक कंडीशन बहुत अच्छी होती, या आपके पास बहुत बड़ा बिजनेस होता, तो क्या आप टेट ctet की तैयारी कर रहे होते? तो क्या आप kvs एग्जाम की तैयारी कर रहे होते? नहीं कर रहे होते ना, क्योंकि आज आपको ज़रूरत है जॉब की। अगर आपके पास बहुत बड़ा बिजनेस होता या आपके पास जॉब होती तो आप करते? नहीं करते। इसीलिए कहा गया कि उद्दीपक होना बहुत ज़रूरी है। जब तक उद्दीपक नहीं होगा तब तक क्या होगा? अनुक्रिया नहीं करेगा व्यक्ति। तब इसीलिए क्या हुआ आपका गेस्टाल्टवाद संप्रदाय। इन्होंने कहा कि देखो हमें क्या करना है, गेस्टाल्ट क्या होता है एक पॉइंट समझिए। गेस्टाल्ट, गेस्टाल्ट आपका एक जर्मन भाषा का शब्द है। इस शब्द का तात्पर्य क्या होता है? पूर्ण या समग्र रूप से किसी चीज को हमें पूरा समग्र रूप से देखना है। अब आपको किसी के व्यवहार का अध्ययन करना होगा तो सिर्फ व्यवहार का अध्ययन नहीं कर सकते, आपको उसको चेतना का भी अध्ययन करना होगा, क्योंकि चेतना और व्यवहार दोनों क्या होते हैं, साथ साथ होते हैं। इसलिए आपके गेस्टाल्टवादियों ने कहा कि चेतना और व्यवहार दोनों का सम्मिलित रूप से अध्ययन करेंगे। इसे संज्ञानवाद भी क्यों बोलते हैं? क्योंकि उन्होंने कहा कि चेतना के अंदर ही हमारे आते हैं संज्ञान। संज्ञान क्या होता है? जो बुद्धि, हमारा मनन, सोच, विचार, तर्क, चिंतन, ये सारी जो शक्ति होती है ये हमारे क्या होते हैं, संज्ञान के अंतर्गत आती है।
जैसे आपने कई बार न्यूज़ वगैरह में पढ़ा होगा कि ये मामला जिला अधिकारी के संज्ञान में लाया गया, ये मामला जज के संज्ञान में लाया, संज्ञान उसकी जानकारी में लाया गया, उनके मन मस्तिष्क में ये चीजें आई, उनके सामने आई। इसीलिए आपका समग्रवाद या संज्ञानवाद या गेस्टाल्टवाद संप्रदाय कहता है कि हमें व्यक्ति के चेतना व व्यवहार दोनों का सम्मिलित रूप से अध्ययन करना है। क्लियर हो गया ये पॉइंट आपका समझ में आ गया? अब चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट संप्रदाय था आपका मानवतावाद संप्रदाय। मानवतावाद संप्रदाय की स्थापना की थी आपके अब्राहम मैस्लो ने। बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है आपके लिए। और कार्ल रोजर्स व आलपोर्ट ने इस संप्रदाय का समर्थन किया था। अब्राहम मैस्लो को मानवतावाद या आशावाद का जनक भी बोलते हैं। और इसके स्थान पर अब्राहम मैस्लो ने क्या बोला था, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है आपके लिए। इन्होंने कहा कि हमें ना केवल संरचना का अध्ययन करना है, ना ही हमें चेतना के कार्य का अध्ययन करना है, ना ही हमें व्यवहार का अध्ययन करना है, ना ही हमें समग्र रूप से पूर्णता या संज्ञान पर बल देना है, बल्कि सबसे ज्यादा अगर हमें किसी चीज का अध्ययन करना है तो मानव की आवश्यकता या मांग पर बल देना है। किस पर बल देना है? मानव की आवश्यकता या मांग पर बल देना है। उन्होंने कहा कि मन की संरचना तो बात की बात है भाई, चेतना भी हमारे अंदर देखो सही गलत की चेतना क्या तब तक रहती है। जैसे एक बच्चा है, वो बहुत ज़्यादा भूखा है, ठीक है, उसने पढ़ा है, उसे पता है कि चोरी करना बहुत गलत बात है, लेकिन वो क्या करेगा उस कंडीशन में जब वो बच्चा भूख की वजह से बेहाल है, तो अगर उसको सामने दिख रही है रोटी तो चुपचाप ले लेगा, क्योंकि वो भूख से बेहाल। उन्होंने कहा कि चेतना बहुत अच्छी बात है, लेकिन कई बार ऐसी कंडीशन होती है कि हम सही गलत नहीं पहचान पाते। व्यवहार, उन्होंने कहा व्यवहार हमारा तो हमारी शारीरिक मांग पर डिपेंड करता है। अगर हमारा स्वास्थ्य नहीं अच्छा है तो हमें तो होगा चिड़चिड़ापन, हमें आएगा गुस्सा, हम हैं तनाव में, कोई हमसे अच्छा बिहेव कैसे उम्मीद रख सकता है, क्योंकि हमारी शारीरिक आवश्यकता क्या है इसको भी तो ध्यान में रखना है। तो अब्राहम मैस्लो ने कहा कि हमें सब सर्वाधिक बल जो देना है मानव की आवश्यकता पर। इन्होंने एक अपना सिद्धांत भी दिया अब्राहम मैस्लो ने। कौन सा सिद्धांत दिया था? आवश्यकता का सिद्धांत। इसमें उन्होंने अलग-अलग प्रकार की आवश्यकताएं बताई। सबसे पहली आवश्यकता क्या बताई? शारीरिक मांग। क्या किसी भी व्यक्ति के लिए सबसे जरूरी क्या होता है? उसकी शारीरिक मांग पूरी हो, उसको भूख लगती है, प्यास लगती है, सोना, ये सारी क्या उसके शरीर की जो आवश्यकताएं हैं। सबसे पहले तो व्यक्ति अपनी शारीरिक मांग को पूरा करना चाहता है। जब व्यक्ति की शारीरिक मांग को पूर्ण हो जाती है तब उसे क्या होती है? सुरक्षा की जरूरत होती है, तब वो चाहता है। सबसे पहले अगर आप बहुत भूखे हैं तो आप पढ़ाई नहीं कर पाएंगे। जैसे कहा जाता है ना, भूखे पेट भजन भी ना हो गोपाला, मतलब पूजा भी करनी है तो इंसान का पेट भरा होना चाहिए, तब उसे भूख लगेगी। अगर उसे भूखा है तो पूजा में उसका मन नहीं लगेगा।
इसीलिए इस व्यक्ति की क्या सबसे पहले शारीरिक मांग पूरी होगी। जब उसकी हो जाएगी शारीरिक मांग पूरी, तब उसे ज़रूरत होगी कि भाई मेरी भी जॉब होनी चाहिए, प्रॉपर्टी होनी चाहिए, बहुत अच्छी हेल्थ होनी चाहिए, मतलब थोड़ी थोड़ी दिक्कत में अच्छे हॉस्पिटल में जाके इलाज करा सके। और जब जो बहुत भूखा है, आपने फुटपाथ वगैरह में देखा होगा, तो आपने कभी देखा होगा वो छोटी छोटी बीमारी होती, ऐसे दवा लेके खा लेते हैं, ऐसे आसपास के डॉक्टर को दिखा लेते हैं। वो कहते हैं कि मुझे बहुत अच्छे हॉस्पिटल में जाके दिखाना है, क्योंकि उनकी नहीं पूरी हो रही अभी भी शारीरिक मांग। तो सबसे पहले व्यक्ति क्या करता है, अपनी शारीरिक जरूरतों को पूरा करता है। उसके बाद उसे सुरक्षा की आवश्यकता होती है कि एक हमारा भी सुरक्षा होना चाहिए। जब शारीरिक मांग और सुरक्षा दोनों पूरी हो जाती तो व्यक्ति की अगली मांग होती तादात्मिकता या संबंध की मांग। अब व्यक्ति को लगता है कि हमारे भी अच्छे रिलेशन होनी चाहिए, फ्रेंड्स होनी चाहिए, फैमिली मेंबर होना चाहिए, हमारा लाइफ पार्टनर होना चाहिए, जो हमारे बारे में सोचे, हमारी टेंशन ले, हमारी केयर करे। अब व्यक्ति की मांग होती क्या, संबंधों की मांग होती कि भाई मेरा फ्रेंड सर्कल होना चाहिए, मेरे लाइफ पार्टनर होना चाहिए, मेरी फैमिली होनी चाहिए। अब जब उसकी ये मांग भी पूरी हो जाती तो अब अब आती है उसके अंदर आत्मसम्मान की मांग। अब उसे लगता है मेरा एक बहुत अच्छा पद होना चाहिए, बहुत अच्छी प्रतिष्ठा होनी चाहिए, लोग मेरा सम्मान करें, जहाँ जाऊँ लोग खड़े हो जाए मेरे स्वागत में। ये मांगे तब आती है ना जब व्यक्ति के नीचे की सारी मांगे पूरी हो जाती हैं। अगर ये मांग भी पूर्ण हो जाती है तब व्यक्ति के अंदर आता है मांग स्वप्रत्यक्षीकरण की। ये मांग क्या होती है, बहुत कम लोगों में आती है कि अब उसके अंदर लगता है कि भाई मेरे जीवन का उद्देश्य क्या है, मैं क्या करना चाहता था, ये क्यों कर रहा हूँ। अब ये मांग आती है व्यक्ति के अंतर्गत। तो ये कौन कौन सी मांग है, इस पॉइंट को याद रखिएगा। सबसे पहली मांग आपकी क्या होती है, शारीरिक जरूरत। सबसे पहले अपने किसी फुटपाथ में जो व्यक्ति रहता है, कभी आपने सोचा है या सुना है उसने कि जो बहुत गरीब बच्चा है जिसके एक टाइम खाना नहीं मिल पा रहा है, भूखा है, उसने कभी जाके कहा कि मुझे यहाँ के पद चाहिए, यहाँ पे मेरा बहुत सम्मान हो, मेरे लिए सम्मान समारोह आयोजित करो? नहीं, क्योंकि उसकी बेसिक नीड तो यही है कि पहले मुझे मिल जाए भरपेट खाना, मेरी भूख मिट जाए। तो सबसे पहली मांग क्या, उसकी शारीरिक मांग है। जिसे आपको पता है कि हिंदी साहित्य में एक कहानी है प्रेमचंद की कफन। अब कफन कहानी में क्या दिखाया गया है कि एक बंदा है, बहुत ज़्यादा उसकी क्या हुई, वाइफ की डेथ हो गई। अब वाइफ की डेथ हो गई तो उसको क्या चाहिए था, कफन चाहिए था। अब कफन के लिए तो पता है अगल बगल के लोगों ने भी पहले पैसा के लिए थोड़ा सा वो किया, फिर उन्हें लगा कि नहीं कफन के लिए तो पैसा देना ही चाहिए। उसने क्या किया, उस व्यक्ति को कफन के लिए पैसा दिया। अब उसकी वाइफ की डेथ हो गई है। अब वो बंदा जिसकी पैसा गया उसमें दिखाया गया है कफन कहानी में कि वो कम से कम छह महीनों से उसने भरपेट खाना नहीं खाया। अब उस समय व्यक्ति क्या किया, उसने चंदा से जोड़े कफन के पैसे, लेकिन उन कफन के पैसे से जाके उसने खाना खा लिया। तो आप बताइए यहाँ पे क्या हो रहा है? अब्राहम मैस्लो के अनुसार ये क्या है? तो यहाँ पे व्यक्ति क्या अपनी शारीरिक मांग पूरी कर रहा है पहले। जब तक वो बहुत भूखा है तो उसे नहीं याद आ रहा है अपनी वाइफ की कि मेरी वाइफ की डेथ हो चुकी है। ये प्रेमचंद की एक कहानी है कफन, उसमें दर्शाया गया है। तो कई बार क्या होता है एग्जाम में इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे एक बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था कि एक महिला ने भूख के लिए अपने बच्चे को भेज दिया। अब बताइए क्या है अब्राहम मैस्लो के अनुसार? अब्राहम मैस्लो के अनुसार वो शारीरिक मांग है, क्योंकि उसकी सबसे पहले वो सोचेगी अपनी शारीरिक मांग, वो भूख से बेहाल है। उसके बाद वो ढूंढेगी अपनी सुरक्षा की मांग, तब देखेगी तादात्म्य की मांग, तब उसके बाद आत्मसम्मान की मांग होती है, और सबसे लास्ट में होती है आपके स्वप्रतिष्ठीकरण की मांग। क्लियर हो गया आपके पॉइंट समझ में आ गए? इस पॉइंट, इसको जो सिद्धांत है अब्राहम मैस्लो का, इस सिद्धांत को आगे हम बहुत अच्छे तरीके से डिटेल से पढ़ेंगे। अब अगला आपका कौन सा संप्रदाय है? मनोविश्लेषणवाद। ये जो आपके मनोविज्ञान का संप्रदाय जिसे आप स्कूल ऑफ साइकोलॉजी कहते हैं, आपके लिए इम्पोर्टेंट है। तो आपको जो लास्ट और छठवां संप्रदाय हुआ मनोविश्लेषणवाद। मनोविश्लेषणवाद, इसमें सिगमंड फ्रायड ने क्या किया, मन का विश्लेषण किया, मन का विश्लेषण करके इस संप्रदाय की स्थापना की थी। तो मनोविश्लेषणवाद की स्थापना किसने की थी? आपके सिगमंड फ्रायड ने की थी। सिगमंड फ्रायड ने कहा कि हर व्यक्ति का जो मन होता है तीन भागों में उन्होंने बांटा। कौन कौन सा? चेतन मन, अचेतन मन और अर्धचेतन मन। ये तीन भाग में आपको सिगमंड फ्रायड ने बांटा। उन्होंने कहा ये तीन मन तो होते हैं और हर मन के साथ क्या होता है, व्यक्ति का एक व्यक्तित्व जुड़ा होता है, जिसे उन्होंने ईड, ईगो और सुपर ईगो करके दर्शाया। क्या उन्होंने कहा एक ईड होता है, एक ईगो होता है, एक सुपर ईगो। ये आपकी किसने बताया था? सिगमंड फ्रायड ने। सिगमंड फ्रायड ने कहा कि हमारे मन में क्या होता है, अचेतन मन होता है। अचेतन मन में क्या होता है, हमारे बहुत सारे दमित विचार, असामाजिक इच्छाएं, जो मांग, जो इच्छाएं हमारी पूर्ण नहीं हो पाती, वो हमारी क्या होती है, दमन हो जाता है। तो अचेतन मन में उन इच्छाओं का भंडार होता है। और कई बार क्या होता है, हमारे बिहेव में वो सारी चीज़ें दिख जाती है, जाने अनजाने में हम अचेतन मन के आधार पर बिहेव करने लगते हैं। तो इतना आप समझ कर ये हमने क्या पढ़ लिया, मनोविज्ञान के जो संप्रदाय थे, स्कूल थे, उन सब के बारे में स्टडी कर लिया। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। अगर आपने इससे पहले के वीडियोज को नहीं देखा तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ से जाकर उन वीडियो को देख लीजिएगा, आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसकी पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। Okay friend, thank you for the watching my video.